नमस्कार AMMATHS TUTORIALS पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। My dear friends and my student, system of linear equation के सिस्टम ऑफ linear equation का एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कंसिस्टेंसी से रिलेटेड। तो हम इस लेक्चर को थोड़ा डिटेल में फोकस करके करने वाले हैं। कंसिस्टेंसी के कंसेप्ट को समझेंगे, कंसिस्टेंसी कितनी टाइप्स की होती है उसको समझेंगे। देखिए कंसिस्टेंसी में जनरली हम दो तरह पे फोकस करते हैं, कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट। तो उनके लिए क्या बेसिक रूल होगा, क्या हमको फाइंड आउट करना है, उस पर फोकस रूल्स को समझेंगे और बहुत ही इजी वे में इसको करने का प्रयास करेंगे। तो बने रहिए इस लेक्चर के साथ। टोटल हम फुल कंसेप्ट के साथ इसको कर लेंगे। तो पहले बेसिक रूल को समझ लेंगे। एग्जाम में बेसिक टोटल सब कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, बट हम यहाँ इस पे फोकस आउट कर रहे हैं तो यहाँ पे करने का प्रयास अपनी तरफ से करेंगे। तो सबसे बेसिक रूल को समझेंगे कि हमें ज़रूरत क्या होती है। जब सिस्टम ऑफ linear equation यदि दिया हो, दो चीज़ों की हमको ज़रूरत है। मैट्रिक्स की ज़रूरत है, मैट्रिक्स हम लिख लेंगे। मैट्रिक्स कैसे लिखते हैं, जो एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट हैं उनके का कलेक्शन कर लेंगे, मैट्रिक्स मिलेगा। मैट्रिक्स बी फाइंड करते हैं, जो राइट हैंड साइड पार्ट में है उसको बी फाइंड आउट होता है। उसके बाद रैंक ऑफ ऑगमेंटेड मैट्रिक्स को फाइंड, इतना सारा वर्क आपको करना है। देखिए स्टूडेंट, करना क्या है, सबसे पहले आपको मैट्रिक्स को फाइंड करना है। मैट्रिक्स का कलेक्शन जो होता है, अब इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि test the consistency of the following system of linear equation and if if system is consistent then solve, consistent है तो सॉल्व करना है, अदरवाइज नहीं करना है। तो सबसे पहले हमको मैट्रिक्स की ज़रूरत होती है। मैट्रिक्स जो हम लिखते हैं, ए लिखते हैं, दैट इज द ए। कैसे होगा, इनके जो एक्स वाई जेड के जो कोफिशिएंट हैं, गुणांक जो है उनको लिखना है। तो जैसे पहले वाले में एक्स वाई जेड के क्या है, वन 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 है। यहाँ पे सेकंड में वन टू थ्री है, तो वन टू थ्री। यहाँ पे क्या है, वन फोर सेवन, वन फोर, ठीक। और जो बी मैट्रिक्स है इसको लिखेंगे तो बी मैट्रिक्स कैसे लिखते हैं, राइट हैंड साइड में जो पार्ट है six fourteen thirty, that is the right hand side portion है। इसको हमको इतना सारा वर्क यहाँ पे करना है। ओके, पहले लॉजिक पॉइंट ऑफ समझ में आ गया आपको। अब आपको क्या फाइंड करना है, रैंक ऑफ ऑगमेंटेड मैट्रिक्स। अब पहले कंसिस्टेंसी को समझते हैं। देखिए कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी जो होता है ये दो पार्ट में डिवाइड होता है। पार्ट्स में, टू पार्ट्स में डिवाइड होता है। पहला क्या होता है, कंसिस्टेंट, कंसिस्टेंट। दूसरा हमारा होता है इनकंसिस्टेंट, इनकंसिस्टेंट। ये इसको हम कहते हैं, सोल्यूशन की बात करेंगे तो संगत, और तीसरा ये इसको हम कहेंगे तो असंगत।
ये असंगत इनकंसिस्टेंट मीनिंग आप समझ जाएँगे। इनकंसिस्टेंट क्या होता है? कोई हल नहीं होना है। कंसिस्टेंट मतलब हल होना। संगत है निकाय मतलब हल होना कंसिस्टेंट की क्वालिटी को डिपेंड करता है कि कंसिस्टेंट है तो वो उसके हल होंगे। कैसे हल होंगे वो डिपेंड करता है कि यूनिक हल होगा या तो इनफाइनाइट हल होगा, एक से ज़्यादा। इनकंसिस्टेंट। अब इसके लिए रूल्स क्या हैं? तो पहले तो हम कंसिस्टेंट पे बात करते हैं, ठीक है। तो हमको एक ऑगमेंटेड मैट्रिक्स की ज़रूरत होती है। राइट। ऑगमेंटेड मैट्रिक्स क्या होता है हमारा? इसको हम इस तरह से राइट अप करते हैं और कहीं कहीं आपको इस तरह से डॉट डॉट करके भी लिखा होगा, जो भी आपको सुटेबल हो दोनों से निकाल लेंगे। तो हम पहले इस वाले पे फोकस कर रहे हैं। तो पहला, if rank of augmented matrix is equal to rank of A, मान लीजिए इक्वल टू are है और equal to number of unknown variables. Unknown variable है, वेरिएबल्स कह सकते हो जो एक्स वाई जेड है। अगर ऐसा मिलता है, ठीक है, कंसिस्टेंट की दो कंडीशंस है। ये पहला कंसिस्टेंस के लिए ऐसा होना चाहिए, argument augmented matrix is equal to rank of A, तो अब ये कंसिस्टेंट हो गया। और इनकंसिस्टेंट की अगर हम बात करें स्टूडेंट, तो rank of augmented matrix is not equal to rank of A, then we can say that is the inconsistent. तो ऑगमेंटेड मैट्रिक्स होगी, उसकी रैंक अगर ऐसी कंडीशन फुलफिल हो रही है, रैंक और नंबर ऑफ वेरिएबल्स जो हैं वो अगर बराबर हैं अननोन वेरिएबल, तो हमें मिलता है यूनिक। क्या मिलता है? यूनिक सॉल्यूशन का मतलब एक हल। दूसरा, यदि rank of this augmented matrix is equal to rank of matrix is equal to R less than number of variables कह सकते हो या अननोन वेरिएबल्स वेरिएबल मतलब कहने का सेंस ये हुआ कि मैट्रिक्स की रैंक जो दिए हुए number of unknown variables X Y Z हैं, अगर उनसे कम हो जाए उस केसेस में हमको क्या मिलता है? Unknown infinite number of solution मिलेंगे। क्या मिलेंगे? इनफाइनाइट फाइनाइट सॉल्यूशन। क्या मिलता है? इनफाइनाइट सॉल्यूशन मिलता है, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन। ये नंबर ऑफ कंडीशंस हो गई। अब इसके लिए हम अगर इनफाइनाइट सॉल्यूशन है स्टूडेंट, तो ध्यान रखना आपको, इसमें आपको फ्री वेरिएबल्स फाइंड करने, फ्री वेरिएबल। तो ये होता है अगर हम कहें n माइनस आर, एन हमारे पास क्या है? नंबर ऑफ अननोन वेरिएबल्स है, ठीक है, और आर क्या है? उस मैट्रिक्स की रैंक।
इनकंसिस्टेंट के लिए ये फॉलो होना चाहिए। अब यहाँ पर जो ये मैट्रिक्स है इसके अकॉर्डिंग हमको वर्क करना है। तो पहले तो हम ऑगमेंटेड मैट्रिक्स की रैंक निकालेंगे। पहले तो हमको ऑगमेंटेड मैट्रिक्स लिखना पड़ेगा। ऑगमेंटेड मैट्रिक्स को लिखते हैं। ये क्या है? वन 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 है, वन टू थ्री है, और क्या हमारे पास है? वन फोर सेवन। यहाँ पे क्या लिखेंगे? वन फोर, और ऑगमेंटेड मैट्रिक्स के लिए ये है, और राइट हैंड साइड में हमारे पास क्या है? Six fourteen thirteen, six fourteen thirty है, not thirty, six forty fourteen thirty, ठीक। अब देखिए स्टूडेंट करना क्या है। अब आपको रैंक के केस में जाना है तो सबसे पहले ए वन वन के बिलो के जो एलिमेंट्स हैं उसको जीरो करना है। एक zero below the elements of A one one, मतलब ये वाला एलिमेंट्स और इसको जीरो करना है। सिंपल वन वन दिख रहा है तो are to को रिप्लेस करिए R two minus R one से, और आर थ्री को भी रिप्लेस कर दीजिए R three minus R one से, और रिप्लेस नाउ संगत। तो पहला वाला ऐसे रहेगा वन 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 और यहाँ पे सिक्स इस दिया लाइन, इसको इसमें से माइनस कर दिया तो जीरो, टू में से वन कर दिया तो वन, थ्री में से वन कर दिया यहाँ पे टू, फोर्टीन में से सिक्स को माइनस कर दिया तो हमारे पास हो गया एट, वन में से वन माइनस किया जीरो, फोर में से वन माइनस किया थ्री, सेवन में से वन माइनस किया सिक्स, और यहाँ पर थर्टी में से फोर्टीन माइनस किया आपका क्या मिल गया सिक्सटीन। ठीक, थर्टीन में से अगर थर्टी में से फोर्टीन को माइनस किया तो हमें क्या मिलेगा, थर्टीन में से सिक्स, सिक्स माइनस करना है ना, ट्वेंटी फोर, क्या मिलेगा यहाँ पे ट्वेंटी फोर। ठीक है, ध्यान रखिएगा संगत एलिमेंट्स को माइनस करना है, इसमें से ये वाला माइनस होगा, यहाँ से ये वाला पार्ट माइनस, ठीक है, करस्पॉन्डिंग एलिमेंट। अब देखिए यहाँ पर ये इसका जस्ट ट्रिपल दिख रहा है, मतलब सिंपल आर थ्री को ए वन वन के बिलो जीरो हो गया। अब क्या करना है, ए टू टू वाला एलिमेंट जो है, ए टू टू हमारा क्या है ये, इसके बिलो एलिमेंट जो है ए टू टू है, इसके नीचे के जीरो करने हैं, तो आर थ्री को रिप्लेस करना है R three minus P R two से। रिप्लेस कर दो बेटा, देखो क्या मिलता है। सिंपल जो रिजल्ट्स मिलेगा one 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 at it is, यहाँ पर हो गया आपका six zero one two eight, यहाँ पे जीरो, अब थ्री थ्री जा थ्री वन जा three zero, two six minus six हो जाएगा, यहाँ zero, twenty four minus twenty four यहाँ पे हो गया जीरो। अब आगे बात नहीं बनेगी। अब देखिए सिस्टम हमारा कैसा बना इसको समझो आप। यहाँ पर अब हमको मिल गया रैंक, अब यहाँ पे रैंक की बात करेंगे तो ये देखिए स्टूडेंट क्या है हमारे पास, ऑगमेंटेड मैट्रिक्स है, ठीक। ऑगमेंटेड मैट्रिक्स की रैंक की बात अगर हम कर रहे हैं तो rank, rank of augmented matrix is equal to क्या होगा, नंबर ऑफ अननोन वेरिएबल्स। तो नंबर ऑफ अननोन वेरिएबल्स क्या है, number of non zero row, number of non zero row, ये देखिए टोटल जीरो रो है, यहाँ से यहाँ तक लेकर के जीरो रो है ये। तो नंबर ऑफ अननोन वेरिएबल्स मतलब नॉन जीरो रो, ठीक है, तो दो है। कौन कौन से, ये पहला वाला और दूसरा वाला। कोई भी एलिमेंट यदि प्रेजेंट है उसको हम नॉन जीरो रो, ठीक है। और रैंक ऑफ मैट्रिक्स कितनी है, रैंक ऑफ मैट्रिक्स ये वाला पार्ट है, ये जो लाइन है ना, इस लाइन के जो लेफ्ट साइड में है उसको हम कहेंगे कि ये नॉन मैट्रिक्स है। तो रैंक ऑफ मैट्रिक्स कितनी होगी, number of non zero row, ये भी दो है। तो इट मीन्स क्लियर हो गया कि rank of augmented matrix is equal to rank of matrix equal to two, ठीक। अब आगे की बात करते हैं। अब देखिए कह रहा है कि ये तो कंसिस्टेंट हो गया, इससे प्रूव्ड हो गया कि ये कंसिस्टेंट है। क्या हुआ, कंसिस्टेंट। इससे क्या सिद्ध हुआ कि विच इज कंसिस्टेंट, कंसिस्टेंट। तो बेटा ये क्या हुआ, कंसिस्टेंट। बट अब कंसिस्टेंट होने पर भी दो कंडीशंस हैं। देखिए कौन सी, कंसिस्टेंट यदि है तो दो तरह की पॉसिबिलिटीज है, यूनिक सॉल्यूशन की, इनफाइनाइट सॉल्यूशन की। तो नंबर ऑफ अननोन वेरिएबल्स तो इसके बराबर तो आया नहीं, लेकिन वो नंबर ऑफ अननोन वेरिएबल्स से लेस देन आ रहा है। देखिए अननोन वेरिएबल्स हमारे पास कितने हैं, यहाँ पे एक्स वाई जेड है, तीन है। इट मीन्स क्लियर हुआ यहाँ पर जो रैंक ऑफ ऑगमेंटेड मैट्रिक्स है, rank of matrix is equal to two less than three, ठीक है। This is the X Y Z, जो ये थ्री वेरिएबल्स हैं इससे क्या है, ये लेस देन है, मतलब we get, get finite, finite number of solution, ठीक, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशन। अब इस केस में हम फाइंड करते हैं फ्री वेरिएबल, फाइंड करते हैं बेटा फ्री वेरिएबल। तो फ्री वेरिएबल क्या होगा, three minus two, then we get the one, मतलब वन फ्री वेरिएबल्स है। अब आते हैं सोल्यूशन। हम सोल्यूशन जानते हैं A x equal to B होता है। ए, अब ए हमारे पास क्या है, ये है ए, आपका ए है, ये बी है और एक्स राइट साइड में है। A equal to one one, देखिए वन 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 ज़ीरो, और फिर क्या है आपके पास वन टू वन टू, यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो। एक्स क्या है, एक्स वाई जेड, और राइट हैंड साइड में क्या हमारे पास है, सिक्स है और eight zero, six eight zero, six eight अब इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए और करस्पॉन्डिंग इक्वल कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पे पहला इक्वेशन क्या आ जाएगा, x plus y plus z equal to six. यहाँ पे आएगा y, इसको गुणा मल्टीपल करोगे row by columns, zero into x हो जाएगा, वन इंटू वाई मतलब y plus two z equal to कितना, ठीक। अब इसको सॉल्व करना है। तो देखिए वेरिएबल्स हमारे पास फ्री हैं, तो हम सिंपली क्या करेंगे स्टूडेंट, बहुत बेसिक सा कंसेप्ट हम मान लेंगे, let z equal to t मान लीजिए। वन वेरिएबल्स फ्री है तो हम किसी एक को मान सकते हैं, एक्स वाई जेड किसी एक को मान लीजिए, सबके अलग अलग आंसर आ सकते हैं, इनफाइनाइट नंबर ऑफ सोल्यूशन है, डजेंट मैटर, सबके डिफरेंट हो जाने दीजिए, कोई प्रॉब्लम्स नहीं। तो z equal to T मान लिया, this equation number one, equation number two. तो from two, from two y plus two t equal to eight, तो y is equal to क्या हो जाएगा, एट माइनस ठीक। अब ये एक्स वाई जेड और वाई का मान कहाँ रख देंगे, फ्रॉम वन में। देखिए एक्स प्लस वाई कितना है हमारे पास, एट माइनस टू टी, और जेड कितना हमारे पास है, टी है, और इक्वल टू सिक्स। सिंप्लीफाई करिए and we get the answer, x plus eight minus t, यहाँ से इसको सॉल्व कर लिया इक्वल टू सिक्स। इसको इधर ले जाइए, एक्स इक्वल टू एट को इधर ले आएंगे तो माइनस एट होगा, माइनस मतलब सिक्स माइनस एट टू हो गया, माइनस टू प्लस टी। जो एक्स वाई जेड मिला, एक्स इक्वल टू क्या मिला हमारे पास, minus two plus t, Y क्या मिला, eight minus two t, Z क्या मिला, टी मिल गया। यही आपका आंसर है। तो टी के डिफरेंट डिफरेंट मान के लिए we get the infinite number of solution. तो ये रहा आपका इसका इस तरह का बेसिक फंडामेंटल कंसेप्ट स्टूडेंट, कि हम इस तरह के क्वेश्चंस आप सिस्टमेटिक पैटर्न को कैसे फॉलो अप करके करेंगे। ओके, आई थिंक आपको ये टोटल सिस्टमेटिक क्वेश्चन का पैटर्न आप समझ में आ गया होगा कि हम इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे कर पा रहे हैं। ठीक है, I think कोई डाउट होगी, कोई दुविधा होगा तो ज़रूर मुझे आप बताने। Take care, thank you, bye bye.